द्रौपदी मुर्मू द्रौपदी मुर्मू ने राष्ट्रपति पद की शपथ ले ली है। मुर्मू पहली आदिवासी, दूसरी महिला राष्ट्रपति बनी हैं। संसद के सेंट्रल हॉल में द्रौपदी मुर्मू ने शपथ ग्रहण किया। मुख्य न्यायाधीश एन वी रमन्ना ने शपथ दिलाई है। तो आपको बता दें कि पंद्रहवीं राष्ट्रपति बनी है द्रौपदी मुर्मू। देश की पंद्रहवीं राष्ट्रपति के तौर पर आज उन्होंने शपथ ग्रहण किया और भव्य तरीके से कार्यक्रम आयोजित किया गया, जहां पर तमाम दिग्गज मौजूद रहे। और आपको बता दें कि एन वी रमन्ना ने शपथ दिलाई और द्रौपदी मुर्मू ने राष्ट्रपति पद के लिए शपथ ग्रहण कर लिया। इस दौरान उन्होंने देश को संबोधित भी किया। तो संसद के सेंट्रल हॉल में द्रौपदी मुर्मू ने शपथ ग्रहण किया है। तो मुख्य न्यायाधीश एन वी रमना ने उनको शपथ ग्रहण करवाया। तो भारत में गरीब सपने देख सकते हैं, पूरा भी कर सकते हैं, ये संबोधन के दौरान द्रौपदी मुर्मू ने जिक्र किया। मेरा राष्ट्रपति बनना हर गरीब के लिए हर्ष का विषय। मलपुरा के धनौली का ये आपको बता दें कि संसद के सेंट्रल हॉल में द्रौपदी मुर्मू ने शपथ ग्रहण किया और इसके साथ ही उन्होंने देश को संबोधित किया। मुख्य न्यायाधीश एन वी रमन्ना ने शपथ दिलाया और आपको बता दें कि जिस तरह से उन्होंने शपथ ग्रहण किया उसके बाद देश को संबोधित किया, उनका संबोधन बेहद शानदार रहा और द्रौपदी मुर्मू ने राष्ट्रपति पद की शपथ ग्रहण कर लिया है। तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहा कि मैं देश की ऐसी पहली राष्ट्रपति भी हूं जिसका जन्म आजाद भारत में हुआ है। मैं जनजातीय समाज से हूं और वार्ड काउंसलर के से लेकर भारत की राष्ट्रपति बनने तक का जो